Ideal voltage source, तो वोल्टेज सोर्स क्या होता है, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, ठीक है। एक ये वोल्टेज सोर्स है, डीसी वोल्टेज सोर्स, तो उसका आप ऐसे रिप्रेजेंट करते हो। कोई भी जो वोल्टेज सोर्स होता है उसके पास कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, उसका खुद का कुछ एक इंटरनल रेजिस्टेंस होता है जिसको हम रिप्रेजेंट करेंगे आर आई से, और इसका ई एम एफ हो गया ई, ठीक है। अब ideal voltage source के केस में क्या होता है, जो आर आई की वैल्यू हो जाती है जीरो हो जाता है, मतलब उसका इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो हो जाता है in case of ideal voltage source. अब ये टर्मिनल है ए और ये टर्मिनल है बी। अब इन दो टर्मिनल पे जो वोल्टेज मिलती है उसे हम रिप्रेजेंट करते हैं वी से, और इसका फॉर्मूला होता है, इसका फॉर्मूला होता है ये, ठीक है। तो ये हो गया ई एम एफ, ये हो गया वन प्लस आर आई मतलब इंटरनल रेजिस्टेंस, और आर एल हो गया लोड रेजिस्टेंस। तो वी की वैल्यू आप ऐसे फाइंड कर सकते हो। अब ideal voltage source के केस में आर आई की वैल्यू मतलब इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होता है, जीरो होता है। अब जब इसकी वैल्यू जीरो हो गई तो वी इक्वल्स टू हो जाता है ई के, ठीक है। तो ideal voltage source क्या है, तो ideal voltage source क्या हो गया, वो source, that source, that voltage source which has zero internal resistance is called ideal voltage source. और प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है कि इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो हो, ठीक है। So it can't exist in nature. तो ये था ideal voltage source.